Hello and welcome everyone. Start करते हैं हमारे आज के वंडरफुल से सेशन को, और इसके अंदर हम डिस्कस करने वाले एक नई स्कीम के बारे में। जैसा कि आपको प्रॉमिस किया था कि नवंबर एंड तक आपकी स्कीम्स मैं कवर कर दूंगा जो मेजर स्कीम्स हैं। हाँ, आपको लगा हुआ थोड़ा डिले हो गया, पर ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। रीज़न is Diwali की छुट्टियां थी तो थोड़ा सा ब्रेक आ गया बीच में, बट अब से रेगुलर करके आपको नवंबर एंड से पहले पहले सारा जो currentaffairs का पार्ट है वो बहुत अच्छे से कवर कर दूंगा। आपको सेशन के रिगार्डिंग कुछ भी सजेशन या फीडबैक देना हो कमेंट सेशन के अंदर लिख सकते हैं। And before I start this session I would like to inform you everyone that in case if you are facing any kind of doubt, आपको पढ़ाते समय कोई भी डाउट आता है तो उसे क्लास के अंत में पूछें, लेकिन क्लास के चलते हुए इन बिटवीन अपने मैसेज मत कीजिए। इससे क्या होगा, आपका पढ़ने का इंटरेस्ट कम हो जाएगा because flow आपका इंटरप्ट होने वाला है। सो, ऐसा आप बिल्कुल नहीं करेंगे, मैं जानता हूं। So let's start with the session. And before I start, एक डाउट मुझे हमेशा क्लासेस के अंदर मिलता है and that is regarding new batch. मैं उसको भी आंसर करना चाहूंगा, पर उससे पहले स्टार्टिंग करूँ एक मोटिवेशनल कोट के साथ, ताकि आप सब समझ पाएंगे जिंदगी में हमें चाहिए क्या। So that quote is, dream big, stay positive, work hard and enjoy the journey. Yes, study को बोरिंग मत मानिए, इसको एंजॉय कीजिए और बड़ा सपना देखिए। और बड़ा सपना देखा है तो उसको पूरा करने के लिए मेहनत तो बड़ी करनी पड़ेगी, और साथ साथ पॉजिटिव रहना हमेशा आपको हेल्प करेगा। छोटी सी नेगेटिव सिचुएशन को देखते ही फ्रस्ट्रेट या नेगेटिव मत हो जाया करो। टेस्ट में नंबर कम आना, ज़्यादा आना, किसी क्रिकेट टीम का हार जाना, तो देश नहीं हारा, वो टीम हारी, और टीम नहीं हारी है, है ना। क्योंकि ऐसा कहते हैं ना कि या तो इंसान जीतता है या सीखता है। तो सीखा ना उन्होंने, कुछ तो सीखा होगा कि जिससे हारी, जो टीम उनसे सुपीरियर थी, जो अच्छा परफॉर्म कर पाई, उसने सिखाया कि आप ऐसा परफॉर्म कर सकते हैं। तो या तो हम जीतते हैं या हम सीखते हैं। तो वही एटीट्यूड अपने अंदर लेके आई है कि टीम इंडिया कल वो मैच या वो वर्ल्ड कप नहीं ले पाई तो उनका स्पिरिट डाउन नहीं हुआ, वो अगली बार और अच्छे से मेहनत करेंगे और ज़्यादा अच्छे से खेलेंगे। तो same should goes to your performance. कभी डाउन हो जाओ तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी लाइफ में डाउनफॉल आ गया, उसको दोबारा से स्टार्ट कीजिए और अगेन उस एंजॉय के साथ, उस हार्ड वर्क के साथ फिर से कंटिन्यू कीजिए। ओके, सो जो हमारा न्यू कोर्स है, है ना, जो न्यू कोर्स है, न्यू बैच जो है आईपीएस एएफओ का, that will start from 11 December. 11 दिसंबर से बैच स्टार्ट होने वाला है। बैच के फीचर्स क्या-क्या होंगे मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, आप आराम से इसे पढ़ सकते हैं, आपको पता चल जाएगा। बाकी मैं स्टार्ट करता हूँ हमारी आज की स्कीम के साथ। अगर आपको कोई डाउट आ जाए इसमें, कुछ भी कोर्स ले डाउट हो तो आप इन हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। बैच 11 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। It will be for IBPS AFO pre mains as well as interview.
Okay, let's continue with today session. आज का जो सेशन है ये हम स्टार्ट करेंगे और सबसे पहले पढ़ेंगे कि DAY-NRLM है क्या। पहले ये NRLM था, फिर उसका नेम चेंज किया गया, तो स्कीम के बारे में जानेंगे। उसके बाद पढ़ेंगे Funding pattern के फंड्स कितने मिलते हैं, स्टेट गवर्नमेंट कितना देती है और सेंट्रल गवर्नमेंट कितना देती है। उसके बाद पढ़ेंगे Financial Assistance के इस स्कीम के अंडर में जो सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी स्वयं सहायता समूह यानी SHG बनाए जाते हैं तो उनको कितना असिस्टेंस मिलता है, कितने लाख तक का मिलता है, जहां से क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद पढ़ेंगे Eligibility criteria कि कौन इसके अंडर में लोन ले सकता है, लोन की लिमिट कितनी है, और लास्ट में डिस्कस करेंगे previous year questions from DAY-NRLM। मैं आपको बता दूं ये वो स्कीम है जिससे हर साल एक क्वेश्चन देखा गया, हर साल every year they are asking question from this scheme, because ये बहुत बड़ी स्कीम है, फ्लैगशिप स्कीम है गवर्नमेंट की। गवर्नमेंट इसके अंदर चेंजेस कर रही है, नए नए नाम इंट्रोड्यूस कर रही है, इसका नेम चेंज किया गया, इसके अंदर आजीविका को लाया गया, इसके अंदर हर किसी को लोन की लिमिट दी गई है, इसके अंदर ISS को भी इंक्लूड किया गया। सो, इतना कुछ जब चेंज हो रहा है ना तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाती है। इसलिए मैं जब इनिशियल Lecture ले रहा हूं तो मैं एक ही स्कीम कवर क्यों कर पा रहा हूं 45 मिनट्स के अंदर? रीजन वो स्कीम बड़ी है अपने आप में, वो बड़ी स्कीम है मतलब वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्दर सेशन में एक सेशन में तीन तीन चार चार कवर करूंगा because वो छोटी स्कीम्स होंगी। So this is major one, अच्छे से पढ़ना है इसको। स्टार्ट करते हैं हमारे स्कीम को। स्टार्ट करने से पहले कुछ स्कीम में लिखा होता है it is Central Sector Scheme और कुछ कुछ में लिखा होता है Centrally Sponsored Scheme. तो स्कीम जो है ना वो दो तरह की होती हैं, either it can be Central Sector Scheme और it can be Centrally Sponsored Scheme. Now what is the difference between these two? अगर इनके अंदर डिफरेंस की बात करें तो बहुत सिंपल सा डिफरेंस होता है। क्या सिंपल सा डिफरेंस होता है? वो ये कि Central Sector Scheme का मतलब जहां पे कोई फंडिंग की शेयरिंग नहीं होती है, सारा जो फंड्स है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की साइड से मिलता है। तो क्या आपको पता है कोई ऐसी स्कीम जहां पे गवर्नमेंट जो है वो किसानों को 6000 रुपए दे रही हो और वो स्कीम जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ही चला रही है, उसमें कुछ पैसा स्टेट गवर्नमेंट को नहीं देना पड़ता? अगर आपको पता है इस स्कीम का नाम तो आप जान गए हैं कि हाँ सर ये वाली जो स्कीम है ये कौन सी है, ये Central Sector Scheme है, क्योंकि इसमें स्टेट कुछ कंट्रीब्यूट नहीं करते हैं, सारा का सारा सेंट्रल गवर्नमेंट ही देती है। तो आपको क्लियर हो गया कि Central Sector Scheme कौन सी होती है। ओके, उसके बाद दूसरी है Centrally Sponsored Scheme. Now the meaning of centrally sponsored scheme is कि वो सेंटर स्पॉन्सर कर रहा है, लेकिन सारा पैसा सेंटर नहीं देगा, कुछ पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, कुछ पैसा स्टेट गवर्नमेंट देगी। अब इनका रेशियो कितना होगा वो तो स्कीम टू स्कीम और स्टेट टू स्टेट वेरी करेगा। क्यों वेरी करेगा? हर स्कीम के अंदर Funding pattern अलग होता है और हर स्टेट के लिए अलग होता है। जैसे जनरल स्टेट हो गए वर्सेस हिली स्टेट हो गए, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हो गए, तो अलग अलग हो सकता है। But the meaning of centrally sponsored scheme is कि वहां पे फंड्स को शेयर किया जाएगा, कुछ पैसा सेंटर देगा और कुछ पैसा आपका कौन देगा, स्टेट देगा।
जैसे मुझे किसी स्कीम का नाम बताइए जो अपने आप में कैसी स्कीम हो, Centrally Sponsored Scheme हो, क्योंकि आपने मुझे पीएम किसान बताया जहां पे सारा पैसा जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है, तो वो Centrally Sponsored Scheme नहीं है, वो Central Sector Scheme हो गया। लेकिन जब मैं कहता हूं Centrally Sponsored Scheme, तो हमने ऑलरेडी स्कीम को पढ़ा हुआ है एक को, जो Centrally Sponsored Scheme थी। आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं, हमने पढ़ा था कि पीएमएफबीवाई के अंदर क्या होता है, सेंटर और स्टेट के अंदर शेयरिंग होती है। एंड प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत इंपॉर्टेंट है, आप समझ सकते हैं। अगर मैं आपको यहां पे Funding pattern पढ़ाने वाला हूं तो मतलब ये वाली स्कीम भी कैसी है, यस you are right, सही समझे आप, क्योंकि इसमें Funding pattern तब पढ़ाऊंगा ना जब कोई शेयरिंग होगी, और जब शेयरिंग होगी तो फिर वो सेंट्रल सेक्टर ना हो के अपने आप में क्या बन गई, Centrally Sponsored Scheme बन गई। So like PMFBY and NRLM both are considered और both can be considered as centrally sponsored scheme. And जो आपकी हो गई कौन सी पीएम किसान आपने बताया, उसमें सारा पैसा सेंटर से आ रहा है, तो वो हो गई आपकी Central Sector Scheme. And I hope you guys are clear between the two scheme और टू पार्ट ऑफ स्कीम और two category of scheme. One is Central Sector Scheme and second is centrally sponsored scheme. चलो अब स्टार्ट करते हैं, अगर क्लियर हो गया हो तो। आज की जो हमारी स्कीम है यहां पे हम बात करेंगे DAY-NRLM के बारे में, National Rural Livelihood Mission के बारे में हम बात करेंगे। National Rural Livelihood Mission की बात करते हैं तो सबसे पहले तो नाम के साथ ही जाइए, आपको नाम के अंदर इसका मीनिंग समझ आ जाएगा। National Rural Livelihood Mission, तो नेशनल मतलब पूरे भारत के लेवल पे एक मिशन है, जो मिशन क्या करेगा, रूरल एरिया, रूरल जानते हैं ना सारे लोग, ये ऐसे ना, रूरल मतलब हमारे जो कौन से क्षेत्र हो गए, हमारे जो ग्रामीण क्षेत्र हो गए, ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर क्या जनरेट करेगा, livelihood. Do you know what is the meaning of livelihood? बता सकते हो चैट के अंदर कि लाइवलीहुड का मीनिंग क्या होता है, क्योंकि आपने ऐसा अक्सर पढ़ा होगा कि 54% पीपल और 54% population is dependent on agriculture for their livelihood. बिल्कुल सही समझा आपने। तो लाइवलीहुड की बात करते हैं तो बिल्कुल आप सही लिख रहे हो, आप जीविका लिख रहे हो, आजीविका लिख रहे हो, रोजगार लिख रहे हो, जिंदगी जीने का साधन लिख रहे हो, जिंदा रहने का तरीका लिख रहे हो, कुछ मर्जी कह दो। Everyone has their own livelihood, जीने का अपना तरीका तो नहीं, जीने का साधन है ना, कि आप कहां से पैसा कमाते हैं वो आपका क्या हो जाता है, वो आपका लाइवलीहुड हो जाता है, आपकी जीविका, या फिर सही मायनों में कहूं तो आजीविका उसे कह देना चाहिए, तो आजीविका हो गया। तो मतलब ये बात सबके माइंड में क्लियर होगी कि सर ये जो स्कीम है ना, ये कुछ ना कुछ लाइवलीहुड के बारे में ही कर रही होगी, ये रोजगार प्रदान कर रही होगी सर, या फिर स्वयं रोजगार दे रही होगी। स्वयं रोजगार का मतलब self-employment दे रही होगी। self-employment क्यों? क्योंकि अगर बात करें self-employment की तो आज गवर्नमेंट उतनी वैकेंसीज नहीं दे सकती कि आप सारे लोग गवर्नमेंट ऑफिसर बन जाओ। आप जितने लोग इस टाइम पे क्लास ले रहे हो इतनी तो टोटल वैकेंसी नहीं है जिस एग्जाम के लिए क्लास ले रहे हो, जितने इस पे व्यूज आएंगे उसकी 5% वैकेंसीज भी नहीं होंगी। तो गवर्नमेंट आपको रोजगार नहीं दे सकती, लेकिन गवर्नमेंट आपको स्किल्स तो दे सकती है ना, कौशल तो दे सकती है। स्किल्स का मतलब किसी काम को करने की जो कला होती है उसे स्किल कहा जाता है। तो स्किल्स अगर दे दे गवर्नमेंट आपको, आपके पास काम करने के स्किल्स, कला अगर आ गई है तो खुद का कुछ काम कर सकते हो। तो जब आप खुद का काम करोगे।
तो वो क्या हो जाएगा, वो self-employment हो जाएगा। जैसे अगर मैं मेरे लिए बोलूं तो मेरे लिए जरा एक बात बताओ, क्या मैं बिजनेस करता हूं? मतलब मेरे लिए बोलो, क्या मैं एक बिजनेसमैन हूं या मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूं या फिर मैं सैलरीड पर्सन हूं? तीनों में से एक बताओ मैं कैसा हूं, बिजनेसमैन हूं, मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूं या मैं सैलरीड पर्सन हूं? आप सही समझ रहे हैं। अक्सर मुझे बुरा लगता है इस बात पे नहीं कि लोग बिजनेसमैन किसी के लिए कह देते हैं, इस बात पे बुरा लगता है कि कितना अधूरा ज्ञान है कि लोगों को यह भी नहीं पता कि बिजनेसमैन और सेल्फ एम्प्लॉयड के अंदर फर्क क्या होता है। और यही दर्शाता है उन लोगों की अज्ञानता को। क्यों बोल रहा हूं ऐसा? ऐसा इसलिए बोल रहा हूं कि जीवन में नॉलेज होना, ज्ञान होना बहुत जरूरी है। आप जब बोलते हैं, आपके शब्दों का जब प्रयोग करते हैं, तो आप अपने जीवन में ग्रहण किए गए ज्ञान के बारे में लोगों को दर्शा रहे होते हैं। आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूं। सेल्फ एम्प्लॉयड मतलब जब स्किल्स मेरे पास है तो मैंने खुद का रोजगार खुद जनरेट कर लिया, ना तो मुझे कोई सैलरी दे रहा है, ना मैं कोई बिजनेस के अंदर, it is self employ, self employment. तो सेम यहां पे मैंने एग्जांपल इसलिए दिया because सरकार भी आपको क्या देगी, आपको कौशल देगी, स्किल्स देगी, ताकि आप क्या कर सके, अपना self-employment जनरेट कर सके। तो स्टार्ट करने से पहले अगर बोलेंगे तो स्टार्ट करने से पहले आपको समझ आ गया कि सर मेन फोकस जो है वो क्या होगा, रूरल लाइवलीहुड पे। बात समझ आ गई? यस सर समझ आ गई, ठीक है, परफेक्ट, थैंक यू। आगे चलते हैं। एम की बात करें तो as we discussed to reduce poverty, मतलब कि गरीबी कम करना, किससे? बाय प्रोवाइडिंग स्वयं रोजगार, self employment and skilled wages employment opportunity. देखो एक तो बोला गया सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कि भाई कर सकते हो तो खुद का करके देख लो, बढ़िया बात है। नहीं तो आपको क्या प्रोवाइड किया गया, skills. Now you are a skilled wage employment. इसका मतलब क्या हुआ, एक तो होता है मजदूर जो मजदूरी करता है, दिहाड़ी करता है और दिन में ढाई सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ कमाता है। एक होता है राजमिस्त्री, वो जो मिस्त्री होता है काम उससे बराबर करता है, वो उससे हल्का काम करता है, लेकिन बताओ मजदूरी उसकी ज्यादा होते कि नहीं? घर बनवाया आप लोगों ने? नहीं तो बनते देखा होगा ना। तो बताओ मजदूर की दिहाड़ी ज्यादा होती है कि उस मिस्त्री की ज्यादा होती है? मजदूर लेता है चार सौ रुपए, मिस्त्री सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, हजार रुपए। क्यों ले रहा है? क्योंकि जो मिस्त्री है वो लेबर नहीं है, वो कैसी लेबर है, वो स्किल्ड लेबर है। तो स्किल जब आपके पास होंगे तो पैसा क्या आएगा, ज्यादा आएगा। तो जो लोग पैसा कमाते हैं वो किसके बेस पे कमा रहे हैं, अपने स्किल के बेसिस पे कमा रहे हैं। तो उनको स्किल्स दिए जाएंगे ताकि स्किल वेजेल एम्प्लॉयमेंट मिल पाए उनको, या फिर वो खुद का एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर पाए, जिससे क्या हो जाएगा, poverty कम हो जाएगी। एक वंडरफुल सा वाई लिखे अगर आपको क्लियर हो गया माइंड में कि स्कीम किस बात पे फोकस कर रही है, रूरल एरिया पे फोकस कर रही है, self-employment फोकस कर रही है, लाइवलीहुड पे फोकस कर रही है, गरीबी कम करने फोकस कर रही है। घूम फिर के बातें वहीं पे आ जाती हैं कि गरीबी कम तब होगी जब तुम्हारे पास रोजगार होगा, चाहे वो स्किल्ड एम्प्लॉयमेंट हो चाहे वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हो, भैया कैसा भी हो लेकिन रोजगार आएगा तभी गरीबी दूर होने वाली है। ठीक है, माइंड में क्लियर हो गया तो ये बात क्लियर कर लेना, इसका Ministry of Agriculture से कोई लेना देना नहीं है। ये स्कीम किसके द्वारा चलाई जा रही है, it is Ministry of Rural Development. Ministry of Agriculture अलग है, Rural Development Ministry अलग है। So Ministry of Rural Development is running this scheme. And ये स्कीम जो स्टार्ट होती है ये कब से शुरू होती है, दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह से स्कीम क्या हुई थी, स्टार्ट हुई थी।
और अगर बात करेंगे National Rural Livelihood Mission NRLM जो है ना वो रीस्ट्रक्चर्ड फॉर्म है, रीस्ट्रक्चर्ड वर्जन है किसका? स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना का। क्योंकि स्वरोजगार, do you know what is the meaning of स्वरोजगार? स्वरोजगार, स्वयं मतलब सेल्फ, रोजगार मतलब आ, क्या हो गया आपका एम्प्लॉयमेंट। तो self-employment के लिए पहले एक स्कीम थी जिसका नाम था स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, लेकिन इसी को रीस्ट्रक्चर करके हमने उसकी जगह पे क्या बना दिया, NRLM। और ये क्वेश्चन पूछा गया था ibpsafo 2019 के अंदर कि which among the following is the restructured version of NRLM, तो आंसर क्या आएगा, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। ठीक है, ओके। उसके बाद NRLM की बात करेंगे, NRLM was renamed as DAY-NRLM, Deendayal Antyodaya Yojana, National Rural Livelihood Mission. कब से हुआ? With the effect from March 29 2016। तो सिंपल सी बात याद कीजिए कि 2011 के अंदर, 2011 के अंदर क्या हुआ था, 2011 के अंदर स्कीम को लॉन्च किया गया था और 2016 के अंदर इसको रीनेम किया गया था। और ये क्वेश्चन ibpsafo 2020 के अंदर पूछा गया। पेपर के पैटर्न को एनालाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसने पूछा था नारी शक्ति है ना, नारी शक्ति वो योजना जो थी उसके रिलेटेड गाइडलाइन रिवाइज कब हुई थी, वो क्वेश्चन पूछा गया था। यहां पे 2020 के अंदर पूछा कि बताओ भैया जो NRLM है उसका नाम बदल के DAY-NRLM कब रखा गया, तो 2011 में स्कीम आई और 2016 के अंदर उसका नाम चेंज किया गया, उसको रीनेम किया गया। ये बात सबको समझ आ गई, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं फंडिंग की। सो एज वी डिस्कस के ये Central Sector scheme नहीं है, ये Centrally Sponsored Schemes है। और जो फंडिंग है वो कितनी है भैया, 60-40 की फंडिंग है। 60-40 की फंडिंग है नॉर्मल स्टेट में। अगर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट मतलब उत्तरी पूर्वी राज्य जो है, है ना, जिसके अंदर आपका कौन आ जाएगा, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, ये सारे स्टेट जो आते हैं उनके केस में 90% सरकार देगी, 10% वो स्टेट देंगे। लेकिन आप अगर हरियाणा, पंजाब, एमपी, यूपी से क्लास ले रहे हैं तो फिर 60% सेंट्रल गवर्नमेंट देगी और 40% आपकी राज्य सरकार को देना पड़ेगा। तो 60-40 का रेशियो हो गया। ओके, उसे की फीचर की बात करते हैं। इस स्कीम के मेन फीचर क्या है? पहला फीचर है सोशल मोबाइलाइजेशन। इसका मतलब क्या होता है? अगर मैं आपसे इसको समझाने के लिए यस और नो के अंदर पूछूं तो आंसर देना। क्या आंसर देना? आंसर ये देना कि मैं अगर बात करूं आपकी, तो क्या आप सोशली मोबाइलाइज्ड हैं? यस और नो में आंसर दीजिए। क्या आप लोग सोशली मोबाइलाइज्ड हैं? अगर आपने सही आंसर दे दिया तो मतलब आप इसको समझ जाओगे, और नहीं दिया तो मतलब मैं समझाऊंगा तो सही, लेकिन अंग्रेजी भाषा कमजोर है, समझने में टाइम लगेगा। आप लोगों ने यस लिखा है मतलब सब लोग समझ जाएंगे, तुम सबके सब सोशली मोबाइलाइज्ड हो यार। अपने घरों से निकल के बीएससी कर चुके हो, कहीं और रह के तैयारी कर रहे हो, सेलेक्ट होके एक बैंक के अंदर और के अंदर चले जाओगे, तो तुम तो सोशली मोबाइलाइज्ड हो। लेकिन क्या गांवों के अंदर हर गांव की औरत सोशली मोबाइलाइज्ड है, यस और नो? अब आप नो लिखेंगे सारे लोग, क्योंकि अब मैंने गांव की हर औरत की बात की, तो कुछ औरतें सोशली मोबाइलाइज्ड हो सकती हैं, लेकिन आज भी गांवों के अंदर जो औरतें हैं उनको आगे आने की अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती, अवसर नहीं मिल पाता, वो सोशली मोबाइलाइज्ड नहीं है। तो उनको दिक्कत इस बात से है कि वो जब सोशली मोबाइलाइज्ड ही नहीं हो पा रही हैं, जब वो आगे ही नहीं आ पा रही हैं, तो कैसे ग्रोथ कर पाएंगी। तो ये स्कीम फोकस करते हैं कि भैया SHG सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाओ और हर गांव में हर परिवार से एक औरत को लेके आओ और उसको आगे बढ़ाओ, उसको ट्रेनिंग दो, स्किल्स दो, जिससे क्या उसका सोशल मोबाइलाइजेशन हो। और उनको एसएचजी बनाएंगे तो कम्युनिटी इंस्टीट्यूट बनेगा, वो लेडी बाहर आएगी, सीखेगी, जिससे इंस्टीट्यूट बनने से क्या होगी, उसकी कैपेसिटी बिल्डिंग होगी। जैसे Agri Coaching Chandigarh पे आओगे तो आपकी कैपेसिटी बिल्डिंग हो रही है, आप नॉलेज ले रहे हो, पावरफुल बन रहे हो आप, है ना। तो ऐसे ही वो औरतें क्या है, कैपेसिटी बिल्डिंग उनकी होगी। तो पहला तो हो गया सोशल मोबाइलाइजेशन, सेकंड हो गया फाइनेंशियल इंक्लूजन, जो ये फोकस कर रही है स्कीम। फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब क्या हो गया, वित्तीय सुधार करना कि जहां पे बैंकिंग सर्विसेज नहीं है, मतलब आप पैसा जमा नहीं करवा सकते, निकाल नहीं सकते, तो ऐसे क्षेत्रों के अंदर उनको बैंकिंग सर्विसेज देना। बिकॉज फाइनेंशियल एक्सक्लूजन का मतलब होता है अगर आपके गांव में बैंक नहीं है और तुम बैंकिंग सर्विसेज नहीं ले पा रहे हो तो तुम हो फाइनेंशियली एक्सक्लूडेड, तुम पार्ट ऑफ फाइनेंशियल एक्सक्लूजन का। लेकिन जिस दिन तुम्हारे यहाँ पे बैंकिंग सर्विसेज आ जाएंगी वो बन जाएगा फाइनेंशियल इंक्लूजन। तो सर क्या ये स्कीम बैंक भी खोलती है? नहीं नहीं, ये स्कीम बैंक नहीं खोलती है, लेकिन बैंकिंग सर्विसेज पहुंचाती है। आप बोलोगे सर ये कैसा पॉसिबल है कि बैंक के बिना बैंकिंग सर्विसेज कैसे आएंगी? भाई तुम्हारे फोन में फोन पे गूगल पे है क्या? बैंक जाना पड़ता है? नहीं ना, लेकिन बैंकिंग सर्विसेज तो ले रहे हो। तो बैंक खुलवा लिया, लेकिन स्कीम के तहत आपको लोन मिल गया, अब वो सारा काम स्कीम के लोग कर रहे हैं, बैंक जाना ही नहीं पड़ रहा। तो बैंक नहीं खुला लेकिन बैंक की सेवाएं आपके डोर स्टेप पे आ गई, तो क्या कर दिया आपका फाइनेंशियल इंक्लूजन कर दिया, राइट। उसके बाद तीसरा किस पे फोकस करते हैं, लाइवलीहुड प्रमोशन पे। तो ये तो हमने शुरू में डिस्कस कर लिया, लाइवलीहुड तो इनको देना ही देना है, रोजगार के साधन देने, आजीविका देने, तो उस पर फोकस कर रहे हैं। और उसके बाद ये फोकस करते हैं कन्वर्जेंस पे। अब ये क्या जुगाड़ होता है ये आगे समझाऊंगा, क्योंकि है तो इंग्लिश वर्ड, जो मीनिंग जानते हैं वो तो समझ गए, नहीं समझे तो आगे समझ जाओगे। यूनिवर्सल सोशल मोबाइलाइजेशन मैंने समझाया कि एक वीमेन मेंबर को लिया जाएगा हर रूरल पुअर हाउस होल्ड से और उसको लाया जाए किसके अंडर में, एसएचजी के नेटवर्क के अंडर में, कि आप बहन एसएचजी का पार्ट बन जा, तेरे को कौशल देंगे, स्किल सिखाएंगे ताकि आगे बढ़ पाए वो लेडी। वो तो हो गया सोशल मोबाइलाइजेशन। दूसरा participatory identification of poor, participatory है ना, किसका, पुअर का आइडेंटिफाई, पीआईपी जिसे बोला गया। टारगेट ग्रुप को आइडेंटिफाई किया जाएगा ट्रांसपेरेंटली, मतलब पारदर्शिता वहां पे होनी चाहिए at the level of community. तो जो गरीब है उसको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, जबरदस्ती नहीं है भाई, आगे आना चाहो तो आओ, पार्टिसिपेटरी है बट पार्टिसिपेट करो, है ना। पुअर को प्रेफरेंस देगा बिकॉज गरीब है तो उसको ज्यादा जरूरत है रोजगार की, तो उनको आगे लाया जाएगा, उनको स्किल्स दिए जाएंगे। फाइनेंशियल इंक्लूजन जैसा कि मैंने अभी आपको बोला कि बैंकिंग सर्विसेज ये देंगे, है ना, बैंकिंग सर्विसेज ये देंगे। तो बैंकिंग सर्विसेज की बात करेंगे तो वहां पे क्या चल रहा है भैया, बैंकिंग सर्विसेज की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या लिखा गया, कहा गया इट प्रमोट फाइनेंशियल लिटरेसी। ये क्या करेगा, फाइनेंशियल लिटरेसी देगा। अब ये क्या होती है, देखो फाइनेंशियल लिटरेसी की बात करेंगे तो आजकल बहुत सारे फाइनेंशियल स्कैम चल रहे हैं। कैसे चल रहे हैं? फोन आता है कि भैया आपका जो पार्सल है वो तो आ गया है, बट पांच रुपए कम पेमेंट हुई है, ओटीपी भेज रहा हूं, मुझे ओटीपी दे दो। और वो पांच रुपए का ओटीपी समझ के हम दे देते हैं, लेकिन वो ओटीपी पांच हजार का होता है, अकाउंट में से कट जाता है। फिर हम रोते हैं, कस्टमर केयर पे फोन करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। तो ऐसा आपके साथ अगर हो गया तो आप क्या है, आप फाइनेंशियली लिटरेट नहीं है, आपके अंदर फाइनेंशियल लिटरेसी नहीं है। वो कॉल करेंगे, बोलेंगे स्टार वन फोर वन स्टार लाके ये नंबर डायल कर दो और इस नंबर पर कॉल कनेक्ट हो जाएगी और आप बता दो कि एड्रेस कहाँ पे है, हम डायल कर देते हैं, जबकि हमारी कॉल डाइवर्ट हो जाती है। तो हमें एडवांस रहना पड़ेगा, हमें अपडेट रहना पड़ेगा कि लिंक पे क्लिक नहीं करना, ओटीपी नहीं देना। कोई बोले वन फोर वन स्टार लगा के नंबर डायल करो, बिल्कुल नहीं करना। और कोई बोले वहां पे खड़ा है ओटीपी दो, लिंक क्यों भाई, घर पे आके बात करना यार। और जब ओटीपी आए तो देखना है हमें कि भाई ओटीपी कहां से आ रहा है, क्योंकि जब ओटीपी आएगा एसबीआई से तो उसके सामने एसबीआई लिखा होता है। मैं ये बात इसलिए कर रहा हूं बिकॉज ये ज्ञान अगर तुम्हारे पास है तो दिस इज फाइनेंशियल लिटरेसी। अब तुम तो फोन वाले लोग हो, हाई फाई लोग हो, तुम्हें हाई फाई नॉलेज चाहिए। गांवों के लोगों को बेसिक नॉलेज चाहिए कि पैसा बचाओ, जमा करो, उस पर इंटरेस्ट कमाओ और पैसे को बढ़ाओ। तो वो भी क्या है, वो भी फाइनेंशियल लिटरेसी है। It promote financial literacy among the poor and provide catalytic capital to SHG and their federation. ये एसएचजी को पैसा भी देता है। सर कितना देता है ये परीक्षा में पूछा जाएगा, कितना देता है, Loan limit की बात मैं आगे करने वाला हूं, पर पैसा देता है इतना जान जाए, बिकॉज पैसा दे रहा है तो बताओ कौन सी सर्विसेज हो गई। आ, अच्छा सर बैंकिंग सर्विसेज, यही तो बताया था शुरू में कि बैंकिंग सर्विसेज देता है, तो ये पैसा दे रहा है मतलब क्या ऑफर कर रहा है, ये बैंकिंग सर्विसेज ऑफर कर रहा है। उसके बाद coordinate with the financial sector and encourage use of ICT, information communication technology के बेस पे जो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी है, बिजनेसमैन इनको कॉरेस्पॉन्डेंट है एंड कम्युनिटी फैसिलिटेटर जैसे बैंक मित्राज हो गए। सीधी सीधी बात यह है कि ये लोन तो देगा ही देगा, प्लस जैसे मान लो मैं NRLM से एक पर्सन आया और तुम हो गांव की औरतें, हाँ तुम नहीं हो, तुम हमारे लड़के हो प्यारे प्यारे, है ना, लेकिन उल्टे सुलटे कमेंट जो करते तो औरतें ही हैं, है ना, तो <laughs> सॉरी मजाक कर रहा हूं ऐसे ही। तो मान लो कि तुम हो गांव की औरतें, मान लो मैं आया NRLM की साइड से, तो मैं तुम्हारा कांटेक्ट करवा रहा हूं किस बैंक के साथ कि भाई बैंक से तुम्हें इतना लोन मिल सकता है। तो पहले तुम्हें ज्ञान नहीं था, बट मैंने आके तुम्हें ज्ञान दे दिया, तो मैं तुम्हें क्या दे रहा हूं, फाइनेंशियल लिटरेसी। और मैं कौन हूं, मैं पार्ट हूं किसका, NRLM का। तो मतलब NRLM फाइनेंशियल लिटरेसी दे रहा है और उससे पहले क्या कर रहा है, यूनिवर्सल सोशल मोबाइलाइजेशन कर रहा है। ये बात सबको समझ आ गई है ना, ओके।
बात करते हैं फीचर्स की, इस स्कीम के फीचर्स क्या-क्या है। फीचर्स की बात करेंगे तो सबसे पहला तो ध्यान रखिएगा कि 25% अब जो NRLM के फंड है, फंड का मतलब जानते हो, वो जो इकट्ठा पैसा आता है, है ना, कि तुम्हारे पिताजी तुम्हें क्या करते हैं 5000 रुपए महीने के देते हैं कि जा बेटा जी ले अपनी जिंदगी, जिंदगी नहीं जी ले, पढ़ाई कर ले, है ना। तो वो जो पैसा दिया गया, मान लो कि पिताजी ने फंड तुम्हें दे दिए हैं, अब पिताजी तो पैसा ही देते हैं, फंड बड़ा अमाउंट होता है, लेकिन सरकार जब किसी स्कीम को चलाने के लिए पैसा देगी तो वो क्या होगा, फंड होगा। जितना फंड दिया जाएगा उसमें से 25% अब क्या किया गया है, ईयर मार्क कर दिया गया है कि उसको यूज करना है आजीविका के अंदर, आजीविका स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंदर, ASDP के अंदर, आजीविका स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंदर कितना परसेंट फंड को यूज करना है, 25%। It facilitate building the skills of the rural youth, because ये अलग से प्रोग्राम चला दिया गया। आजीविका आपने सुना होगा, आपके कोई यार दोस्त है वो आजीविका के अंदर जॉब भी कर रहे होंगे, मेरी आजीविका, आजीविका के अंदर जॉब लग गई, वो कह रहा है 25,000 मिल रहा है, 30 मिल रहा है। वो आजीविका के अंदर क्या कर रहे हैं, वो लोगों को स्किल डेवलप कर रहे हैं, वो लोगों को स्किल कॉन्ट्रीब्यूट या फिर डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, स्किल दे रहे हैं। तो वो आजीविका का नाम डेफिनेटली आपने सुना होगा। तो वो आजीविका कहां से आया, वो यहीं से आया। पहले वो NRLM था, अब उसके अंदर एक और स्कीम ला दी गई जिसका नाम हो गया ASDP, आजीविका स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो 25% अब NRLM के फंड इसी में जा रहे हैं कि भैया लोगों को स्किल सिखाओ। तो सर पहले भी तो स्किल ही सिखा रहे थे, लेकिन अब अलग से प्रोग्राम बना दिया ना मेरे भाई। पहले भी सरकार सिंचाई तो कर ही रही थी, लेकिन अब प्रधानमंत्री किसान, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना जो लाई गई तो अलग से स्कीम बना दी गई। तो ऐसा ही यहां पे हो गया। उसके बाद NRLM क्या कर रहा है, एनकरेज कर रहा है। किनको एनकरेज कर रहा है, वो पब्लिक सेक्टर बैंक्स को। किसके लिए कर रहा है, to set up rural self employment training institute in all the district, है ना। ये कह रहा है कि भाई तुम बैंक तो हो, लेकिन गांवों के अंदर क्या करो, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाओ, गांव वालों को ट्रेनिंग दो। क्यों दो, क्योंकि जहां पे जो होता है वहां पे वो काम अच्छे से कर सकता है। अब मान लो कि तुम्हें चंडीगढ़ में कोई काम पड़ गया छोटा मोटा, अब तुम घर से चल के आओगे या मैं यहीं बैठा बैठा करूं, तो बताओ आसान किसके लिए, आसान तो मेरे लिए करना है ना यार। तो बैंक तो ऑलरेडी वहां पे उनकी शाखाएं, उनकी ब्रांचेस हैं, तो वो करेंगे तो ज्यादा अच्छे से हो पाएगा, तो इसलिए उनको एनकरेज कर रहे हैं। National rural economic transformation project was a World Bank aided project to scale up the initiative on digital finance and livelihood intervention. अब देखो इस प्रोजेक्ट को भी लेके आ गया, किसके लिए, डिजिटल नॉलेज देने के लिए, डिजिटल फाइनेंसिंग देने के लिए। जैसे वो तुम फोन पे गूगल पे कर रहे हो, वो क्या, वो डिजिटल फाइनेंसिंग है। DAY-NRLM may have both men and women in the SHG। भाई बंदे भी हो सकते हैं, बंदियां भी हो, अच्छा सॉरी बंदे बंदियां क्या होता है यार, है ना, एक टीचर को ऐसी भाषा शोभा थोड़ी देती है। ऐसा मेरे वो जो प्यारे प्यारे लोग हैं, है ना, मेरे शुभ चिंतक जो मेरी हर वीडियो देखते तो हैं बट डिसलाइक भी जरूर करते हैं, वो ऐसा मेरा वर्ड पकड़ लेंगे, इसलिए मैं इसको वापस लेता हूँ। बंदे बंदियां नहीं, मैं ऐसा कहूंगा कि जो पुरुष और महिलाएं हैं, तो पुरुष और महिलाएं जो है उनको दोनों को लिया जा सकता है, बट मुख्यतः मेनली जो प्रेफरेंस दिया जाएगा वो विमेन को ही दिया जाएगा। सो DAY-NRLM के अंदर भाई दोनों हो सकता है, बंदे बंदियां कोई भी, लेकिन विमेन एसएचजी जो है under DAY-NRLM consist of 10 to 20 member, 10 से 20 होंगे जनरली, लेकिन मिनिमम कितने होने चाहिए? पांच। पांच से कम है तो भैया एसएचजी नहीं मिलेगा, एसएचजी नहीं बनेगा। पांच से ऊपर होने चाहिए। और सामान्यतः एसएचजी के अंदर कितने होते हैं? 10 से 20 होते हैं, 10 से 20 होते हैं। ठीक है जी, आगे चले, हाँ आगे चलते हैं। Financial Assistance जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है स्कीम का। हंसो मत, सच बोल रहा हूं, देख लो जितने लोग क्लास में लाइव है क्या उतने लाइक दिख रहे हैं क्या तुम्हें? नहीं दिख रहे ना। क्यों नहीं दिख रहे? क्योंकि देखते हैं पर लाइक नहीं करते हैं, सड़ते हैं। कोई बात नहीं, अच्छा है, है ना। आपकी जो सफलता है उस सफलता को कितना ऊपर तक आप ले गए हैं पता ही तब चलता है जब आपके कुछ सड़ने वाले हों। चाहने वाले तो हमेशा से आपकी जिंदगी में होते हैं, तो चाहने वाले कम हो जाएं लेकिन डिसलाइक करने वाले कम नहीं होने चाहिए अगर आपको जिंदगी में आगे बढ़ते रहना है तो। चलो वापस आते हैं, है ना। अगली बात करते हैं किसकी, अगली बात करते हैं Financial Assistance की, कि कितना असिस्टेंस दिया जाता है। अब ध्यान से समझना, देखो पिछला तो था इंट्रोडक्शन, क्या क्या स्कीम करती है, पर यह है वो पार्ट जहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो एक चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, कभी-कभी स्कीम जो होती है ना, उस स्कीम के अंडर में सरकार खुद पैसा देती है, कभी-कभी उस स्कीम के अंडर में बैंक पैसा देते हैं, कभी-कभी उस स्कीम के अंडर में एक नया बैंक बना दिया जाता है जो पैसा देता है। तो ध्यान से समझना पड़ेगा कितना पैसा कौन दे रहा है। पहला पैसा तो सरकार खुद दे रही है। DAY-NRLM जो Ministry of Rural Development के अंडर में आता है वो क्या देगा भैया? वो आरएफ देगा। सर आरएफ क्या होता है जी? रिवॉल्विंग फंड। रिवॉल्विंग फंड देगा to support as a corps ranging between 10 to 15,000 पर एसएचजी। एक एसएचजी को 10 से 15 हजार का रिवॉल्विंग फंड दिया जाएगा। सर ये रिवॉल्विंग का मतलब क्या होता है? अरे भाई रिवॉल्व करना है ना, पैसा आ रहा है जा रहा है आ रहा है जा रहा है आ रहा है जा रहा है, ये क्या ये रिवॉल्विंग फंड है। तुम्हारे भी तो रिवॉल्विंग फंड चलते होंगे। 500 आपने दोस्त से उधार ले लिया, भाई दे दे यार 500 रुपये अगले महीने दे दूंगा, उसने रिटर्न कर दिया आपने उसको, अगले महीने वो तुम्हारे पास चल गया, भाई 500 दे दे। तो ये रिवॉल्विंग फंडिंग चल रहा है कि आपने मेरे से 1000 ले लिया, रिटर्न कर दिया, फिर 500 ले लिया, रिटर्न कर दिया, फिर 5000 ले लिया, रिटर्न कर दिया, फिर 10,000 मांगा, मैंने कहा भाई 10,000 तो नहीं दे सकता है ना। तो वो जो चल रहा है पैसे का लेन देन वो क्या है? रिवॉल्विंग फंड। तो पहला तो सरकार खुद दे रही है 10 से 15,000 का रिवॉल्विंग फंड, इसमें कोई बैंक का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। सेकंड, सेकंड आता है रोल किसका? आईएसएस का। अगली स्कीम मैं आपको यही पढ़ाने वाला हूं जो आजकल आईएसएस ना होके मिस हो गई है। मिस बोले तो एमआईएसएस। तो इस एमआईएसएस के अंदर ना मैं आपको चार अलग-अलग स्कीम पढ़ाऊंगा, जिन चार में से एक नाम इसका भी आएगा। तो जो एसएचजी है nrlm के अंडर में, वो आईएसएस यानी इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम का बेनिफिट भी ले सकते हैं, बिकॉज वैसे तो इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम किसानों के लिए है, लेकिन यहां पे अब किसान नहीं भी है तब भी आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। सर क्या मिलेगा बताता हूं। फॉर लोन, अगर आप 3 लाख तक का लोन लेते हैं ना, तो बैंक आपसे इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगा कितने परसेंट की? 7% की। पहला ध्यान रखना, लोन तीन लाख तक की बात चल रही है, आप बोलो चार लाख का, पांच लाख का ना, तीन लाख तक का लोन है, आपसे चार्ज किया जाएगा सात परसेंट पर एनम एक साल का, लेकिन आपको एडिशनल अतिरिक्त भी छूट मिल जाएगी, अतिरिक्त सबवेंशन मिलेगा कितने परसेंट का, थ्री परसेंट का per annum to women SHG maintaining prompt payment. Prompt payment मतलब छह महीने, साल, मतलब मैक्सिमम बारह महीने का टाइम है, लेकिन जितना तुम्हारा टाइम था रीपे करने का उतने टाइम के अंदर दे दिया तो तीन परसेंट की एक्स्ट्रा छूट मिलेगी। तुम्हारा सात परसेंट इंटरेस्ट रेट था, लेकिन तुम टाइम पे दे आए तो तीन परसेंट और कम हो गया, तो तुम्हें कितना देना पड़ेगा, चार परसेंट। तो reducing the effective rate of interest to four percent. तो तुम्हारी जो इंटरेस्ट रेट है वो कितनी हो गई है, चार परसेंट की। लेकिन अगर तीन लाख से ऊपर लोन चाहिए, तीन लाख से पांच लाख तक का, तो आपको इस स्कीम के अंडर में बैंक दे देगा लोन कितने इंटरेस्ट रेट पे, टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट पे। ध्यान रखना, तीन लाख से बढ़ गया तो सात परसेंट नहीं, अब कितना, टेन परसेंट पे आपको मिलेगा। वैसे तो इस टेन परसेंट के अंदर भी थोड़ी बहुत चेंजिंग हो सकती है, बैंक रेट के हिसाब से होता है, कुछ कुछ और टर्म्स भी होती हैं, मोटा मोटा याद कीजिए जो पेपर में आएगा। तो दस परसेंट से तो शायद ना पूछे, लेकिन तीन लाख तक का पूछेगा। तीन लाख तक बारह महीने तक आपको सात परसेंट मिलेगा और टाइम पे दे देते हो तो उससे क्या हो जाएगा, वो तीन परसेंट और माइनस होके चार परसेंट मिलेगा। ये हो गया बैंक की तरफ से, ये दस से पंद्रह हजार हो गया सरकार की तरफ से। चल उन्हीं के लिए बातें रही हैं और किसी की बात नहीं कर रहे हैं। NRLM स्कीम के अंडर में जो विमेन एसएचजी बने हैं या मेन के एसएचजी बने हैं, मुख्यतः विमेन के होंगे, उनको ही मिल रहा है। सरकार दे रही है दस से पंद्रह हजार, बैंक कह रहा है मेरे से ले जाओ तीन लाख तक का। उसके बाद ये अलग आ गया, one women in every SHG under DAY-NRLM. अगर आप एक महिला है और आप एसएचजी का पार्ट है स्कीम के अंडर में, तो आपको लोन मिल जाएगा एक लाख तक का। किस स्कीम के अंडर में, आईएसएस के अंडर में नहीं, मुद्रा स्कीम के अंडर में। मुद्रा स्कीम के अंडर में मैं मुद्रा भी आपको बता दूंगा, लेकिन आप मुझे मुद्रा की फुल फॉर्म बताइए, बिकॉज इसी साल nabard के एग्जाम में फुल फॉर्म मुद्रा पूछा गया था एग्रीकल्चर के अंदर ही, तो मुद्रा की फुल फॉर्म को पता होनी चाहिए। बाकी ध्यान रखना, ये जो सेकंड पॉइंट था ये तो मिल रहा है आईएसएस के अंडर में, ये सरकार दे रही है, और एक लाख तक का लोन जो है वो हर वीमेन को, वन वीमेन को मिल जाएगा हर एसएचजी से, लेकिन वो किस स्कीम के अंडर मिलेगा, वो मुद्रा स्कीम के अंडर में मिलेगा। हम मुद्रा के बारे में भी पढ़ेंगे। उसके बाद साथ आपको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिल जाएगी। इसका मतलब क्या होता है, ओवरड्राफ्ट का मतलब होता है जैसे मान लो मेरी लिमिट है तीन लाख तक की, लेकिन मुझे एक्स्ट्रा पैसा चाहिए तो नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मेरे पास ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है जितने हजार और जितने लाख तक की, तो उतना पैसा मिल जाएगा। लिमिट ना होते हुए, अकाउंट में पैसा ना होते हुए स्टिल मुझे मिल जाएगा, तो वो ओवरड्राफ्ट होता है। तो इस स्कीम के अंडर में ना आपको पांच हजार की ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिल जाती है टू वेरीफाइड एसएचजी, जो सही एसएचजी मेंबर्स हैं under DAY-NRLM having accounts under prime minister Jan Dhan Yojana with the banks. ध्यान रखना पड़ेगा, इंटरेस्ट सबवेंशन की बात कर रहा था, मुद्रा की बात कर रहा था। अब कह रहा है कि अगर तुम्हारा अकाउंट प्रधानमंत्री या प्राइम मिनिस्टर जनधन जो योजना है उसके अंडर में खुला हुआ है तो तुम्हें पांच हजार की ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिल जाएगी। मतलब तुम्हारे खाते में कुछ पैसा नहीं है तब भी तुम पांच हजार निकलवा सकते हो। क्यों? क्योंकि तुम्हें ओवरड्राफ्ट प्रोटेक्शन दिया गया, तुम्हें ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दी गई है। ठीक है, उसके बाद जो एसएचजी है, एसएचजी को 10 से 20 लाख तक का लोन मिल जाएगा, लेकिन बदले में कोई collateral, no margin will be obtained, है ना। 10 से 20 लाख तक का लोन आपको विदाउट कोलेटरल मिल जाएगा। अभी एक महीना पहले पेपर हुआ है nabard 2023, उस पेपर के अंदर पूछा गया था मैक्सिमम कितनी लिमिट तक आपको कोलेटरल फ्री लोन मिल सकता है। तो एसएचजी मैक्सिमम कितने तक लोन ले सकते हैं विदाउट कोलेटरल? 20 लाख। सर कोलेटरल क्या होता है? कोलेटरल का मतलब होता है सिक्योरिटी, कितना आपको पैसा सिक्योरिटी के फॉर्म में देना पड़ेगा वो क्या हो जाता है, वो कोलेटरल। मैंने क्या पैसा बोल दिया? नहीं नहीं, सिक्योरिटी। सिक्योरिटी मतलब जो आपको डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे या कोई और सिक्योरिटी देनी पड़ेगी। तो एसएचजी हो और 10 से 20 लाख तक का लोन, तो कोई कोलेटरल की रिक्वायरमेंट नहीं है। आगे चलते हैं, अब आ गया Eligibility कि भैया ये सब फायदे लेने हैं तो कौन ले पाएगा? वो ले पाएगा जो एक एसएचजी हो, या फिर वो जो अभी मैंने पढ़ाया आपको किसके अंडर में, जो आपकी मुद्रा स्कीम के अंडर में है या फिर आपका डिफरेंट डिफरेंट स्कीम के अंडर में, तो वो एसएचजी का पार्ट होनी चाहिए वीमेन, तभी मिलेगा। आपके घर में जो औरतें हैं उनको नहीं मिलेगा, लेकिन वो औरतें अगर एसएचजी का पार्ट है अंडर दिस स्कीम तो बेनिफिट मिलेंगे। तो अब एलिजिबल कौन है भैया, कौन सी और एलिजिबल और कौन सी नहीं? तो पहला तो वो जो एसएचजी का पार्ट है। दूसरा एसएचजी जो है वो एक्टिव होना चाहिए for at least last six month, पिछले छह महीनों के अंदर एक्टिव चल रहा है, बंद नहीं पड़ा भाई। तो सर कैसे पता चलेगा वो बंद नहीं हुआ? क्योंकि वो एसएचजी जो पंच सूत्रा को प्रैक्टिस करते हैं। पंच सूत्रा क्या होते हैं? पांच सूत्र होते हैं भैया। एक तो रेगुलर मीटिंग, रेगुलर मीटिंग कर रहे हैं कि भैया आओ हमें चर्चा करनी है। दूसरा रेगुलर सेविंग, थोड़ा थोड़ा पैसा अपने अकाउंट के अंदर सेव कर रहे हैं, क्योंकि आपको जब लोन मिलेगा ना तो आपके अकाउंट की सेविंग देखी जाएगी। तो मान लो तुम्हारा एसएचजी है जिसकी सेविंग है पचास हजार की, तो उसके बेस पे तुम्हें पांच गुना छह गुना लोन मिल जाएगा। मेरे एसएचजी की सेविंग है एक लाख रुपए, तो मेरे को उसके अकॉर्डिंग पांच गुना छह गुना लोन मिल जाएगा। तो आपके पास क्या सेविंग होनी चाहिए? तो पहला वो रेगुलर मीटिंग करते हो, रेगुलर सेविंग थोड़ा या ज्यादा लेकिन सेविंग करते हो, रेगुलर इंटरलोनिंग करते हो। अब ये इंटरलोनिंग क्या होता है? वही लोन वाला प्रोसेस है ना, लोन ले रहे हैं फिर दे रहे हैं, मतलब टाइमली रीपेमेंट कर रहे हैं, और अप टू डेट्स है उनका book of account, books of account के कितना आया कितना गया वो सारा उनके पास है, रिकॉर्ड मेंटेन है, मतलब पांच सूत्र वो फॉलो कर रहे हैं, वो एक्टिव एसएचजी है और वो क्वालिफाई है as per the norms by NABARD. तो nabard ने अप्रूवल दे दिया है और वो पिछले छह महीने से एक्टिव है और पंच सूत्रा फॉलो कर रहे हैं, तो वो एलिजिबल एसएचजी है। इसके अंडर में अब जितनी विमेन आ रही हैं वो सारे की सारी विमेन क्या हो गई, वो एलिजिबल विमेन हो गई। ठीक है, ओके।
इस साल आरआरबीएसओ के पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था। वो क्वेश्चन था कि NRLM के अंडर में थर्ड ईयर के अंदर आपकी DP कितनी होगी। और वो कह रहे थर्ड ईयर के अंदर DP, DP तो बोला सर मैं तीसरे दिन चेंज कर देता हूं। वो डिस्प्ले पिक के बारे में नहीं पूछा उन्होंने, उन्होंने पूछा ड्रॉइंग पावर के बारे में। इस साल का आरआरबीएसओ का पेपर उठा के देखना, मैं कोई डराने के लिए नहीं बोलता ना मैं फालतू का मोटिवेट करता हूं, मैं उस बात के लिए बोलता हूं कि तुमसे हो जाएगा जो हो सकती है। इस साल का आरआरबीएसओ का पेपर उठाना बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछा था, ऐसा नहीं कोई भी आंसर नहीं कर पाया, बच्चे कर पाए होंगे जिसने क्लियरली पढ़ा होगा। उस क्वेश्चन का आंसर आपको समझाता हूं, है ना। लोन अमाउंट की बात कर लेते हैं। लोन अमाउंट की बात करेंगे तो एसएचजी जो है वो टर्म लोन ले सकते हैं। टर्म लोन क्या होता है जी भाई, एक स्पेसिफिक टाइम के लिए दिया गया लोन वो टर्म लोन हो गया, या वो कैश क्रेडिट लिमिट ले सकते हैं, इतनी तुम्हारी लिमिट है निकाल लो दे दो, या वो दोनों ही ले सकते हैं, both based on their requirement. Limit कितनी है भैया? मिनिमम लोन ऑफ 6 lakh to each eligible SHG for the period of 3 years with the drawing power. 6 lakh की लिमिट तो है, लेकिन उनकी ड्रॉइंग पावर है कि इतना तुम पहले साल निकाल सकते हो, इतना दूसरे साल, इतना तीसरे साल, इतना चौथे साल निकाल सकते हो। तो सर वो जो आपने पढ़ाया 10 से 20 लाख वो क्या था भाई? वो टोटल था ना कि विदाउट कोलेटरल 10 से 20 लाख तक का लोन आपको मिल सकता है। इसको पढ़ो फिर समझ जाओगे। DP for the first year, sir first year के अंदर तो सिंपल सी DP लगाऊंगा। और भाई डिस्प्ले पिक की बात नहीं कर रहा, drawing power. Sir drawing power क्या होता है? वो एटीएम डाल के तुम क्या करते हो, विड्रॉ करते हो ना मनी। ड्रॉइंग पावर, ड्रॉ कितना कर सकते हैं, कितना निकाल सकते हैं, है ना। जैसे तुम अपना दिमाग यूज कर रहे हो और पेपर के अंदर क्या करोगे, दिमाग की ड्राइंग पावर जितना निकाल पाए उतने नंबर लेके जाओगे पेपर के अंदर, तो तुम्हारी ड्राइंग पावर ज्यादा होनी चाहिए। तो वैसे ही ड्राइंग पावर पहले साल के लिए बोलेंगे तो 6 times of the existence corpus, मतलब जितना तुम्हारे खाते के अंदर पैसा वैसा पड़ा हुआ है उसका 6 गुना लोन तुम्हें मिल जाएगा, या फिर कम से कम कितना मिल जाएगा, 1.5 लाख रुपए तो मिल ही जाएगा। ये पहले साल की बात हो रही है। दूसरा साल, दूसरा साल आ गया, अब दूसरे साल में 8 टाइम्स मिल जाएगा जितना कॉर्प्स, मतलब जितना तुम्हारे खाते के अंदर जितना लेन देन है उसका 8 गुना, या मिनिमम कितना मिल जाएगा, 3 लाख का तो मिल ही जाएगा। Third year, DP for third year minimum 6 lakh based on the MCP. MCP बोले तो माइक्रो क्रेडिट प्लान। सर ये क्या जुगाड़ होता है? मैंने एक प्लान बनाया कि मुझे इस साल में इतना पैसा चाहिए, अगले 6 महीने इतना चाहिए, 2 महीने बाद ये चाहिए, इतने बाद इतना चाहिए, लेकिन वो जरा मेरा आ, प्लान है वो 2 लाख 4 लाख 5 लाख का है, तो छोटा सा अमाउंट है बैंक के हिसाब से, तो इसको माइक्रो क्रेडिट प्लान कहा जाएगा। बट वो बैंक अप्रूव करेगा तभी उसे माना जाएगा, वरना तुम तो कुछ भी लिख दोगे इतना चाहिए चाहिए, बैंक अप्रूव कर देगा तो एमसीपी बन जाएगा, माइक्रो क्रेडिट प्लान बन जाएगा। तो थर्ड ईयर के अंदर 6 लाख का लोन मिलेगा या फिर कम ज्यादा हो सकता है according to MCP, but minimum 6 lakh तो मिलना ही मिलना है। And DP for fourth year onward, 4 साल या फिर चौथे साल से कितना मिलेगा, 6 लाख से ऊपर मिल जाएगा बेस्ड ऑन एमसीपी। अब चौथा हो पांचवा हो वो 6 लाख से ऊपर मिलता रहेगा और एमसीपी माइक्रो क्रेडिट प्लान के अकॉर्डिंग मिलता रहेगा। तो पहले साल का 1.5 लाख है, दूसरे साल का मिनिमम तीन लाख है, तीसरे साल का कितना हो गया भैया छह लाख, और चौथे साल उससे फिर छह लाख से ऊपर जाएगा, डिपेंड करेगा बैंक पे आपको कितना देने वाला है। ये थी हमारी स्कीम जिसका नाम है National Rural Livelihood Mission. ठीक है जी, अब इस स्कीम से आए क्वेश्चंस आंसर कीजिए और मुझे ना अब एक्टिविटी चाहिए आपसे। एक्टिविटी का मतलब कि एकदम बिंदास तरीके से सारे क्वेश्चन फटाफट से आंसर करने और कोशिश करनी है कि जितने क्वेश्चन पूछने वाला हूं सारे के सारे सही होने चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए। Because एक बार स्कीम्स को पढ़ लेंगे तो मैं ये मानता हूं कि मैंने जब स्कीम पढ़ा दी उसमें से कुछ बाहर नहीं रहना चाहिए आपका। तो करना क्या, आंसर तो करना ही है, प्लस इसका जो पीडीएफ है वो ऐप के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। ऐप में जाइए, एएफओ फुल कोर्स पे क्लिक कीजिए, आपने बाय नहीं करा कोई टेंशन नहीं है, व्यू डेमो पे क्लिक कीजिए, उसके अंदर currentaffairs वाले फोल्डर पे जाइए और currentaffairs वाला जो फोल्डर होगा उस फोल्डर के ऊपर क्या करिए भैया, क्लिक कीजिए, उसके अंदर बिना कोर्स बाय किए बाकी सब लोग दिखाएगा लेकिन currentaffairs वाला लोग नहीं दिखाएगा। Lecture मैंने यहां डिलीवर कर दिया है, इस पीपीटी का पीडीएफ भी दूंगा और अलग से नोट्स भी दूंगा और साथ साथ बीस क्वेश्चन की क्विज भी दूंगा। और ये मैं आपके साथ नहीं करता, मैं हर Lecture के साथ करता हूँ। वहां पे पीपीटी भी होती है और उसकी क्विज भी होती है। तो कुछ क्वेश्चन जो मैं यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ, कुछ क्वेश्चन जो मैं आपकी ऐप के अंदर आपके साथ वहां पे बीस क्विज के फॉर्म में देने वाला हूँ। बट बिफोर that, अगर मेरा सेशन यूजफुल हो और लगता हो कि ये बंदा ठीक से पढ़ा लेता है और इसके पास स्किल्स हैं, तो एक लाइक बटन तो बनता है प्रेस करना, है ना। And do subscribe for the next update. अगर आपको लगता हो कि नेक्स्ट स्कीम्स के बारे में टाइमली पढ़ना है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए। मैं चलता हूं क्वेश्चन के साथ और उम्मीद करता हूं मुझे एकदम से सबके आंसर मिलने वाले हैं। So tell me which of the following is now known as NRLM. Even अब तो वो DAY-NRLM हो गया, तो कौन सी स्कीम है जिसको अब DAY-NRLM के नाम से जाना जाता है, जो आईबीपीएस एएफओ 2019 ने आपकी परीक्षा के अंदर पूछा था। यस, आप सही कह रहे हैं, लेकिन कुछ लोग गलत भी कह रहे हैं। सी के साथ जा रहे हैं, जो लोग सी के साथ जा रहे हैं, मैं आपको एक ट्रिक बता के जाऊंगा एग्जाम में सिलेक्शन लेने की। सर वो ट्रिक क्या है? वो ट्रिक है हार्डवर्क। तुम ट्रिक वर्ड को अपने दिमाग से भुला देना तो सेलेक्ट हो जाओगे। जब तक ट्रिक ट्रिक तुम्हारी लाइफ में घुसी रही ना, उस दिन एग्जाम तुमसे ट्रिक कर जाएगा और आगे बोलोगे यार क्वेश्चन ट्रिकी थे। पता है क्यों ट्रिकी थे? क्योंकि तेरे को हर बार ट्रिक चाहिए हर छोटी चीज के अंदर, इसीलिए एग्जाम ट्रिकी बन जाता है। तो हार्डवर्क कीजिए। जो सी पे फंस जा रहे हैं वो आगे तक जा नहीं रहे ना, उनको शॉर्ट मेथड की आदत पड़ गई है और ये मरेंगे सारे के सारे ट्रिक्स वाले लोग। सच बता रहा हूं, जो आपको ट्रिक्स बता रहा होगा वो तुम्हें कमजोर बना रहा होगा, और बनिए कमजोर, और समझिए ट्रिक्स के साथ मरोगे एक दिन। सच्चाई बोलता हूं, कड़वी लग सकती है। तो स्वर्ण जयंती स्वराज गौरव योजना नहीं था, वो स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना था। तो सी वाले महापुरुष गलत हो गए हैं। ट्रिक्स को छोड़िए, शॉर्टकट मेथड को छोड़िए, प्लीज अपनाइए। मेरे कोई तुम दुश्मन लोग नहीं हो कि मैं तुम्हें यूटीआई बकना स्टार्ट कर दूं। I use to think about your future. वरना सीसीआई के सिलेक्शन हुए, जब रिजल्ट आया तो कोई भैया दो चार सिलेक्शन तो मेरे हुए ही होंगे। मैंने डाला यूट्यूब पे, मैंने डाला टेलीग्राम पे, क्यों नहीं डाला? क्योंकि मैं तुम्हें प्रमोट नहीं करना चाहता सीसीआई के अंदर जाने के लिए। सर क्यों नहीं, आप तो चाहते ही नहीं हो हम सफल बने। मैं नहीं चाहता सच में कि तुम बाईस हजार की जॉब करो यार। जाके पूछो जिनका सीसीआई के अंदर सिलेक्शन हुआ है, बेचारे कंफ्यूज है कि सर तैयारी करेंगे ज्वाइन कर ले, ज्वाइन करोगे तो जाओ करो। बाईस हजार का बेसिक पे है, छह सात हजार और मिलेगा, तीस हजार के आसपास सैलरी मिलेगी, रहना पड़ेगा पूरे इंडिया में जहां कॉटन ग्रोइंग रीजन होगा, और रहने का खर्चा दस बारह हजार आएगा, जेब में आएंगे अठारह हजार रुपए। भैया मेरे ऑफिस के अंदर लोग अठारह हजार से ज्यादा कमा रहे हैं ना, इसीलिए ना तो प्रमोट किया, ना नोटिफिकेशन डाला, ना कोई सीसीआई का वीडियो डाला, ना कोई कोर्स चलाया। और जनता जब पूछे सर गाइड कर दो सीसीआई, नहीं गाइड किया। क्यों नहीं किया? नहीं चाहता कि तुम लोग अपने सपनों की शुरुआत जब करो तो छोटे सपने से करो, सपना बड़ा देखो। Initially we started with that quote, dream big. हम लोग सपने बड़े छोटे क्या देखें, पता ही नहीं कि सपनों का लेवल क्या होता है। तो सपनों का लेवल अपना बड़ा कीजिए लाइफ में अगर सक्सेसफुल होना है तो। और अगर कोई डाउट्स हो तो आगे क्वेश्चन आंसर कीजिए, लास्ट में आपके डाउट्स लूंगा। तो ये आपने मुझे बता दिया। अगला AFO 2020, देखो AFO 2019 के अंदर क्वेश्चन आया, फिर AFO 2020 ने पूछा NRLM scheme is now known as. पहले तो स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना का रिस्ट्रक्चर्ड वर्जन हो गया, अब वो कहता है कि भैया ये बता दो कि NRLM का जो नया वर्जन है, है ना, वो क्या है। तो आप जानते हैं कि 2011 में स्कीम आई थी और इसका नाम 2016 के अंदर चेंज किया गया था, और क्या किया गया था, ऑफ कोर्स वो DAY-NRLM किया गया था। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री नाबार्ड 2021 ने पूछा। देख लो 19 के अंदर क्वेश्चन आया, 20 के अंदर क्वेश्चन आया, 21 के अंदर फिर आ गया। हाँ, अब नाबार्ड में आया, कोई बात नहीं। NRLM स्टैंड्स फॉर, पूरी फुल फॉर्म पूछ ली गई, फटाफट से आंसर करिए, ए बी सी डी क्या आएगा। अच्छा, कोई मुझसे पूछ रहा है कि सर सीडब्ल्यूसी के बारे में क्या ख्याल है, क्या ज्वाइन करना चाहिए? प्लीज मेरे से दो मिनट के बाद पूछना, मैं अच्छे से गाइड करूंगा सीडब्ल्यूसी के बारे में मेरा क्या ख्याल है, और मैं जेन्युइन एडवाइस दूंगा। ना तो कोई अपने कोर्स को दिमाग में रखूंगा, ना कोई अपने मनी को ध्यान में रखूंगा, बट आपका फ्यूचर ध्यान में रखूंगा कि दस साल बाद जिंदगी से संतुष्टि तुम्हें मिलनी चाहिए। तो बताऊंगा, एक बार क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ऑब्वियसली यस, आप सी के साथ जा रहे हैं तो आपका उत्तर बिल्कुल सही है। It is National Rural Livelihood Mission, NRLM। Day बोल दे दीनदयाल अंत्योदय योजना हो गया। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर नाबार्ड 23 के अंदर इसी साल के पेपर में पूछा गया था ये, in DAY-NRLM scheme has a provision for loan to self help group is up to what amount. जो SHG है भैया वो कितने लाख तक का लोन ले सकते हैं, हर साल अलग अलग मिलेगा, <coughs> सॉरी, बट कितने लाख तक का मिल सकता है, मैक्सिमम लिमिट कितनी है। कोई बच्चा गलत नहीं बोल रहा है, एक बच्चे ने बी लिखा है बट बाकी सारे ई के साथ जा रहे हैं, परफेक्ट आंसर दे रहे हो, यस इट इज ई। दस से बीस लाख लिखा तो था, नो कोलेटरल, तो बीस लाख तक की लिमिट है। 2023 के अंदर पूछा गया, इसी साल पूछा गया, प्रूफ दिखाऊं आपको एक और, क्या एक और, ये तो इसी साल पूछा गया, ये लीजिए सर इसी साल फिर से पूछा गया इसी स्कीम से। अभी तक दो ही पेपर हुए हैं सेंट्रल लेवल पे, नाबार्ड और आरबी दोनों में क्वेश्चन आया है और एएफओ के अंदर भी आ सकता है। अब ये नहीं कहूंगा आएगा, गारंटी तो नहीं दे सकता, बट आएगा। बट देखिए सर कितना बड़ा क्वेश्चन है।
DAY-NRLM envisage sanction of cash credit to each eligible help group for a period of 3 years. 3 साल तक लिमिट है, चौथे साल से 6 लाख से ऊपर हो जाता है। With a yearly drawing power, हर साल का DP अलग अलग है, बेस्ड ऑन रीपेमेंट परफॉर्मेंस के तुम भैया कितना दे के जा रहे हो। The drawing power DP for third year shall be. अब आंसर बताओ बिंदास फटाफट से, तीसरे साल के लिए DP कितना होना चाहिए? तो आपको याद होगा हमने डिस्कस किया था, मिनिमम 1.5 लाख पहले साल का DP था, मिनिमम 3 लाख दूसरे साल का DP था, और मिनिमम 6 लाख जो था वो किसका था भैया, वो थर्ड ईयर का DP था। तो answer will be C here. ये क्वेश्चन आपके सामने है, दो पेपर के अंदर दोनों में क्वेश्चन पूछा गया है, तो इस साल भैया आपके पेपर के अंदर भी आ सकता है। सेशन अच्छा था तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा उन लोगों के साथ जिनके लिए स्कीम यूजफुल हो सकती है। आपको मैं मिस तो डेफिनेटली करूंगा, लेकिन मैं आपको मिस ना करूं इसलिए कल आपके सामने फिर से आऊंगा मिस के साथ। सर ये मिस कौन है? ये मिस वो मिस नहीं है जो तुम सोच रहे हो, है ना। हम मिस के साथ नहीं आएंगे, हम आएंगे इस वाली मिस के साथ जो पहले इस थी अब मिस हो गई है। <laughs> ये क्या होता है? तो it was interest subvention scheme but now it is known as modified interest subvention scheme. तो कल की क्लास में मॉडिफाइड इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम के बारे में डिस्कस करेंगे। I hope you enjoyed the video, आपको अच्छा भी लगा होगा और आप सीखे भी होंगे कि NRLM क्या होता है। फ्री में पीपीटी और नोट्स का एक्सेस लीजिएगा और क्विज जरूर अटेम्प्ट करना। क्विज अटेम्प्ट करोगे तभी समझोगे आपने कितना गेन किया, because मैं वो क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ एग्जाम में आए हैं, बट अब किस तरह का आ सकता है मैं आपसे डिस्कस करूंगा और मेरे क्वेश्चन डिफिकल्ट ही होंगे। वो डिफिकल्ट इसलिए होते हैं सर ताकि आप अपने कोर्स बेच सको। हाँ, नकारात्मक माइंडसेट यही कहता है। कोर्स बेचना होता तो हर दिवाली पे कुछ कैशबैक ऑफर देता, डिस्काउंट देता। कोर्स बेचना is not the sole motive. तो मैं पढ़ाना मोटिव है, वो पढ़ाना चाहे यूट्यूब पे या कोर्स के अंदर हमेशा अपनी जी जान लगा के पढ़ाता हूँ। बट हाँ, डिफिकल्ट क्वेश्चन इसलिए देता हूँ ताकि तुम्हें पेपर के अंदर उससे डिफिकल्ट क्वेश्चन ना मिले, ना कि ये कि हम अपना कोर्स बेचने के लिए। ये बात इसलिए बोल दी because एक वीडियो देखा था, पता नहीं कौन था, परवाह नहीं करता मैं ऐसे लोगों की। 36 आएंगे 36 जाएंगे, है ना। वो बोल रहा है कि एक इंस्टीट्यूट है जो 6 से 7 सालों से कोर्स चला रहा है, they use to put difficult question ताकि लोग कोर्स बाय करें। अरे बेवकूफ़, कोर्स बाय करना होगा तो जाके चेक कर, मैंने टेलीग्राम पे 15 दिन से कोई प्रमोशनल पोस्ट ही नहीं डाला यार। बेचना होता तो डालता ना यार, बट नहीं करता हूँ। क्यों नहीं करता हूँ? जिसको लगता है दे हैव द पावर तो कोर्स लीजिए, डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं डाले भाई, क्योंकि उसने ओवरऑल टेस्ट 5 तक अटेम्प्ट किए होंगे। 6 पेड वालों के लिए था, 6 टेस्ट फ्री नहीं था ओवरऑल वाला, बट 6 को जिन्होंने अटेम्प्ट किया वो जानता है कि डिफिकल्ट वो था, पहले 5 तो ईजी थे। जैसे आपने वो संदीप महेश्वरी वाला वीडियो देखा, वो बोला फरारी कार कैसी है, फरारी कार, वो बोले महंगी कार है, महंगी कार है। बोले अगर बंदा मुकेश अंबानी हो तो बोला सस्ती कार है। तो डिपेंड करता है कि तुम क्या हो, तुम्हारे अकॉर्डिंग कार महंगी सस्ती है ना। तो कोई पेपर डिफिकल्ट नहीं होता, आपके लेवल के हिसाब से पेपर इजी डिफिकल्ट हो सकता है। Now let's come to your doubt. CWC के बारे में कोई पूछ रहा है, क्योंकि मैंने बोला, देखो मैं आपको बताता हूँ, मैं ये नहीं कह रहा ये ऑर्गेनाइजेशन बुरी है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कोशिश करिएगा इन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ग्रेजुएशन पोस्ट वाली जो जॉब आती है उन पे मत जाइएगा। आप 10 साल के बाद इनसे सेटिस्फाई नहीं होंगे, ना तो एनएफएल से होंगे, ना इफ्को से होंगे, ना एआईसीएल से होंगे, ना आप कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया से होंगे। और यहाँ पे मैं कहूँ तो एनएससी का नाम भी लिख देता हूँ, यहाँ भी ऐसा ही है, नेशनल सीड कॉर्पोरेशन लिमिटेड। इनसे आप सेटिस्फाई नहीं हो पाएंगे, लेकिन 10 साल के बाद एक बार तो सिलेक्शन होगा, फोटो डाली जाएगी, इंटरव्यू लिया जाएगा, मजा आएगा सुन के आपको, लेकिन सेटिस्फाई नहीं होगे आप इनसे। इनके साथ मत जाइए, कोशिश कीजिए। ऐसा नहीं कह रहा कि घटिया ना, अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, बट इनसे बेटर पोस्ट है आपके पास। अब इनसे बेटर क्या आपके पास? देखो सबसे अच्छा था मैं बोलूंगा nabard, लेकिन nabard में वैकेंसी कम आती है, तो अगर nabard नहीं तो भैया कोशिश कीजिए एएफओ, एएफओ नहीं तो कोशिश कीजिए सीडब्ल्यूसी या फिर एफसीआई, ये भी नहीं तो कोशिश कीजिए आपकी स्टेट जॉब। स्टेट जॉब जितनी भी है ना आपको स्टेट के अंदर देंगी, तो पैसा तो ठीक ठाक आएगा, लेकिन साथ साथ वर्कलोड भी नहीं होगा, लोकेशन आसपास मिलेगी। लेकिन ये ना सीजन के अंदर बहुत सारा काम करवाएंगे और सैलरी इनकी स्टार्ट होती है बाईस हज़ार, मैक्सिमम सैलरी मिलनी है भैया पैंतीस हज़ार। हाँ कुछ लोग दो तीन सालों से काम कर रहे हैं वो फिफ्टी फाइव भी ले रहे होंगे, लेकिन जब तक तीन साल बैंक के अंदर काम करोगे तो अस्सी हज़ार ले रहे होगे ना यार, इधर पचास हज़ार ले रहे हो, तो जिंदगी में पाँच साल बाद रिग्रेट करोगे कि यार वो क्यों नहीं किया मैंने, समझ रहे हैं। तो कोशिश कीजिए अच्छी जॉब के लिए, बड़ा सपना देख के बड़ी मेहनत करिए, ये नहीं देंगे, इसलिए मैं नहीं करता हूँ, मैं कभी गुमराह नहीं करता लोगों को। कोर्स चलाऊंगा तो कह के चलाऊंगा कि भैया मत कीजिए, मैं इसके लिए कोर्स चलाता हूँ स्टेट एग्जाम के लिए, but everyone knows very well कि ये वो बंदा है जो खुद कहता है स्टेट के चक्कर में मत जाना। मैंने कहा ना अच्छी जॉब है, लेकिन पहले इनको टारगेट करो, इनको टारगेट या इसकी तैयारी अपने आप हो जाए, बट इसके भरोसे मत बैठना, इसके भरोसे काहे को बैठना, ये खुद तुम्हारे भरोसे बैठा हो। जिस मर्जी स्टेट एग्जाम लेके देख लो, यूपी के अंदर बता दो क्या टीए की पोस्ट आ रही है, एमपी के अंदर बता दो क्या आरओ वाला कॉन्सेप्ट सही हो गया, राजस्थान के अंदर क्या सुपरवाइजर वाला बढ़िया चल रहा है तरीका, ऑफ कोर्स नो। पंजाब के अंदर भैया, पंजाब में उन्होंने कहा था अप्रैल के अंदर फ्लड आ गई, नहीं जुलाई में कहा था शायद, फ्लड आ गई हम कैंसिल कर रहे हैं पेपर, सितंबर के अंदर लेंगे। भाई हमारा तो सितंबर निकल गया, तुम्हारा सितंबर नहीं आएगा। और फ्लड क्या दिया उन्होंने यार, they said कि because of flood we are postponing the paper. भैया कौन सी फ्लड यार, मैं तो हर दिन क्लास ले रहा था, यूट्यूब पे वीडियो डाल रहा था, मेरे यहाँ तो फ्लड नहीं आया, तुम्हारा कौन सा पंजाब था, मैं खुद पंजाब में था। तो अल्टीमेटली इनके भरोसे मत बैठे, खुद तुम्हारे भरोसे बैठे हैं कि इलेक्शन आएगा इनसे वोट ले लेंगे, बस उतना सा मीठी गोली तुम्हारे मुंह में डाल रहे हैं। कह नहीं रहा कि सब स्टेट ऐसे हैं, लेकिन आपके सामने हाल बता रहा हूं, एमपी स्टेट का, यूपी का, पंजाब का, राजस्थान का, हरियाणा वाला भी देख लो, एडीओ के अंदर वैकेंसी सात आठ सौ दिखा दी, हायर पचास साठ ही करे। आपके सामने पांच बड़े बड़े स्टेट का सामने जो चल रहा है वो बता रहा हूं। तो सच्चाई बताता हूं, बाकी तुम्हारा फ्यूचर है, या तुम बिल्ली हो या कबूतर हो। कबूतर मतलब परेशानी आती है, कबूतर आंखें बंद कर लेता है, बिल्ली उसे मार के खा जाती है। तो कबूतर मत बनिए, जिंदगी में सही रास्ता चूज कीजिए। ओके, हाँ ये देख लो, ये कौन लिख रहा है, कोई कह रहा है कि यूपीटी आएगा, उसके चक्कर में तीन बार पेट दे दी है। अब देख लो बेचारे पेट दे के बैठे हैं, अब पेट का तो पेट हो के पेटा हो गया, इधर उनका यूपीटी आ ही नहीं रहा अभी तक, है ना बेचारे वो। अब वो हड़ताल कर करके बच्चे बोर हो चुके हैं, है ना। वो कहते हैं क्या मूड खराब करना यार, क्या लखनऊ चलना, क्या कहाँ चलना, बैठे आराम से, कोई बात नहीं। हमारे से लोग पुश कर देते हैं मोटिवेशन को, हमारे जैसे लोग कोर्स बेचने के लिए। मैं ये नहीं कह रहा मैं बहुत अच्छा इंसान हूँ यार, हर कोई पैसा कमाने के लिए करता है भैया, हर किसी के पेट लगा हुआ है, पर हम जैसे लोग हवा बना देते हैं। यूपीटीए की वैकेंसी कब आएगी, ऐसा वीडियो डाल दो। मैं भी डालने वाला हूँ दो चार दिनों में, क्योंकि मेरा एक पार्टनर है राहुल भाई, है ना, वो मुझे कह रहा है कि सर सब लोग कर रहे हैं, थोड़ी अवेयरनेस लाइए। तो मैंने कहा बता भाई क्या करूं, तो बोला आप एक्सपेक्टेड डेट बता दीजिए। मैं कहा तेरे को पता एक्सपेक्टेड क्या? कहता नहीं। मैं क्या फिर क्या बताएं, एक्सपेक्टेड क्या है, दो महीने में आ सकता है, है ना, तो काम चलेगा। कहता नहीं, इससे अवेयरनेस आ जाएगी लोगों में। मैं कहा अवेयरनेस नहीं आएगी भाई, इससे हवा आ जाएगी बस लोगों के अंदर, लोग बोलेंगे टीए की तैयारी करो, तैयारी करो। तो ऐसा ही यार चलता रहता है, तो थोड़ा ध्यान से समझदारी से काम लीजिएगा, है ना। सर लास्ट टॉपिक क्या बताए थे, लास्ट टॉपिक क्या बताए थे सर, आप किसी और से पूछने शायद। एमपी में स्टेट जॉब कौन सी है और कहाँ से पता चलेगा? आ रही हो रूरल एक्सटेंशन ऑफिसर, अभी तो पेपर हुआ था। अच्छा कोई डाउट रह गया तो पूछिए यार, स्टेट वाली बात आ गई है, अब मैं खींचना नहीं चाहूंगा। मैं चाहता हूँ मेरी क्लास छोटी सी होनी चाहिए, बढ़िया मजेदार सी होनी चाहिए कि आपको लर्निंग भी मिले और पेपर में सिलेक्शन मिले। कोई डाउट रह गया तो पूछ लीजिए। currentaffairs की ये सेव्ड वीडियो कहाँ मिलेंगी? इसी चैनल के ऊपर मिलेंगी। अगर आपको ऐप में भी चाहिए तो मुझे बोलिए, मैं वहाँ भी ऐड कर देता हूँ। Otherwise this will remain available here only. मैं देखता हूं आप लोगों से, अगर आप मेरे पेड स्टूडेंट हैं मैं ग्रुप में डिस्कस करता हूं। If you need this in your course तो मैं वहां भी ऐड कर दूं, कोई बड़ा काम नहीं है। मुझे जानना है प्लीज़ ये बताएं सर, आरआरबी एसओ 24 का बैच कब से शुरू होगा, प्लीज़ थोड़ा सा गाइडेंस करिए। 24 का बेस्ट है आरआरबी एसओ के लिए बैच रिकॉर्डेड बैच है, वो ऑलरेडी ऐप पे अवेलेबल है। आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कीजिए, मैं नंबर भी आपको बता देता हूँ, सिंपल सा बड़ा ही अच्छा सा नंबर है हमारा। हाँ अपना नंबर तो मैं अच्छा ही कहूँगा <laughs> nine five two double zero nine zero two, इनको कॉल कीजिए, आपको ये सारी जानकारी दे देंगे। हज़ार रुपये के आसपास आपको कोर्स मिल जाएगा, हज़ार रुपये का कोर्स है, जिस दिन लग गए भैया पहले महीने अस्सी हज़ार आप पाओगे। कॉल कीजिए, वो बता देंगे आपको। रिस्पेक्टेड सर, जो दो बुक्स के लिए प्रिंट वाला उसको भी currentaffairs वाला बुक मिलेगा क्या? यस दीपक जी बिल्कुल मिलेगा सर। जिन्होंने हमारी बुक्स लिया उनको currentaffairs वाला बुक इस मंथ के एंड में मिलेगा, और एक छोटी सी कॉम्प्रिहेंसिव फॉर्म में बहुत शानदार सी बुक जनवरी के अंदर रिवीजन के लिए मिलेगी, जिसमें सिर्फ टर्मिनोलॉजी होगी, because आजकल टर्मिनोलॉजी बेस पे भी क्वेश्चन आते हैं, तो बहुत लेंदी बुक नहीं होगी कि तुम पढ़ ही ना पाओ। छोटी सी क्रिस्प सी बुक दूंगा, तीस चालीस पचास साठ सत्तर पेज की, मतलब वो तो डिपेंड करता है ना कि लैंग्वेज किस तरह की है, बट वो इस तरह से दूंगा पेपर में अगर चार पांच क्वेश्चन डेफिनेशन बेस्ड आए तो वो भी आंसर कर पाओ। तो वो जनवरी में दूंगा। currentaffairs तीस नवंबर को दे दूंगा मैं। ये जब क्लासेस एंड करूंगा, बस अब रेगुलर सेशन लेता रहूंगा तुम्हारे, और जब करंट पूरा कर दूंगा तब तुम्हें करंट वाली बुक तुम्हारे हाथ में दे दूंगा, फ्री होगी। जिन्होंने हमारी बुक्स लिया या फिर कोर्स ले रखा है पेड होगी, जो लोग बाकी स्टूडेंट होंगे।
आरआरबीएसओ की जॉब एमपी वाले दे सकते हैं। आरआरबीएसओ होता है जी रीजनल रूरल बैंक्स, तो वो एमपी यूपी का नहीं होता, पूरे भारत का होता है। तो अगर आप भारतीय हैं, आपके पास आपका आधार कार्ड है जिसमें नेशनलिटी इंडियन लिखी है, तो आप दे सकते हैं, किसी भी स्टेट से हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ओके, हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी, currentaffairs की सॉफ्ट कॉपी आएगी बिकॉज नवंबर थर्टी को मैं हार्ड कॉपी पब्लिश करके अभी घरों तक पहुंचाऊंगा तो लेट हो जाएगा, तो it will remain available in the soft copy form only, but soft copy downloadable दे दूंगा जो हमारे पेड स्टूडेंट होंगे ताकि आप प्रिंट निकाल सके। और मेरा currentaffairs होगा तो बहुत समराइज्ड फॉर्म में होगा, वो होगा जो पेपर में आपके सामने है। एक पीपीटी बनाने के लिए चार चार पाँच पाँच घंटे लगाता हूँ, जस्ट बिकॉज कि आपको बस उतना दे पाऊँ जो एग्जाम में आ सके। तो छोटी सी बुक दूंगा, ना तो प्रिंटिंग पे ज़्यादा खर्चा आएगा ना उस पर पढ़ने पे ज़्यादा मेहनत लगेगी। तो सर पहले देते, अभी क्यों दे रहे हो? अभी इसलिए क्योंकि अभी वाले करंट ही तो पेपर में आएंगे। अभी तक फॉरेस्ट रिपोर्ट आई नहीं है भैया, जनवरी में आ सकती है, दिसंबर में आ सकती है, हो सकता है अगले पाँच छः दिनों में आ जाए। तो अभी तो करंट बन रहा है, तो बुक तो दूंगा ही दूंगा, साथ में पाँच दस पेज के और दे दूंगा लास्ट में जो करंट और ऐड हो जाएगा। ठीक है जी, okay bye, love you, thank you so much sir. मैं आपको लव यू टू नहीं कह सकता, किसी और ने सुन लिया तो मेरी लाइफ में परिस्थितियां विपरीत हो जाएंगी, मैं किसी और को कहना पसंद करूंगा। <laughs> मजाक कर रहा हूँ भाई लोगों। ओके, एएफओ की age, AFO is twenty one to thirty years, बाकी बेस्ड ऑन द कैटेगरी आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। ओके, हाँ यार तुम थैंक यू कहा करो यार, लव यू मत कहा करो। तुमने लव यू कहा लेने के देने पड़ जाएंगे, फालतू छित्तर मतलब जूते पड़ेंगे यार, ऐसा नहीं करना कुछ भी। <laughs> एग्रीकल्चर यूपीपीएससी की बैच के बारे, यूपीपीएससी की वैकेंसी आने दीजिए सर, ऐसे कोई बैच नहीं चलाते हम लोग, बिना वैकेंसी के बैच नहीं यार, फालतू काम है ये। Okay that's it, I think done. Printable बिल्कुल दे देंगे सर, कोई टेंशन नहीं है। डन हो गया जी, कोई डाउट नहीं बचा, मैं जा सकता हूँ। कल फिर से मिलूंगा आपकी मिस के साथ, मतलब मॉडिफाइड इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम के साथ। सर आपको देख के दिल खुश हो जाता है, और आप जब ऐसा लिख देते हैं और लिख देती हैं तो और अच्छा लगता है, फिर मज़ा, इसीलिए मैं एंजॉय करता हूँ। When I wrote this statement और दिस पॉजिटिव कोट, मैं इसको रिलेट कर रहा था कि हाँ, क्योंकि मैं ऐसे थोड़ी डाल दूंगा कोई भी गूगल से उठा के, बट एंजॉय द जर्नी, ये इंपॉर्टेंट है। तो जैसे आप ना, आपको देख के दिल खुश होता है, same goes to my situation. आपके साथ आपको पढ़ा के बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए रुका हुआ हूँ बातें करने के लिए, वरना अब तक क्लास को एंड कर देता। क्लास तो मैंने 43 मिनट्स पे ख़त्म कर दी थी, but I enjoy this part. आप भी स्टडी करते हैं ना, अपने इस पार्ट को एंजॉय कीजिए कि मज़ा आ गया सर, आज कुछ नया सीखा। लेकिन हम क्या करते हैं, मज़ा उन गंदे गंदे शॉर्ट्स के अंदर जनरेट कर लेते हैं जो हमारी लाइफ ख़राब कर रहे हैं। ओके, आरआरबी कोर्स कहाँ से बाय करें भाई? अभी मैंने नंबर लिखा था यार, पचानवे दो सौ नब्बे दो सौ, nine five two double zero nine zero two double zero, इस पर कॉल कर लीजिए, आपको सारा कुछ बता देंगे। ठीक है, ओके। यू की U K P S C W Uttarakhand की क्लास स्टार्ट करो सर। नहीं भाई, हम नहीं कर रहे हैं उससे, स्टेट जॉब पे हमारा थोड़ा कम फोकस होता है। हाँ, आप हमारी ऐप पे जाके जो एडीओ वाला कोर्स है ले सकते हैं, ADO W pattern ninety percent similar आपको मिलेगा उसमें।
सर ट्वेंटी टेस्ट दिए हैं उसके बारे में बता दीजिए। ट्वेंटी टेस्ट जो है वो भी आप व्यू डेमो पे क्लिक करेंगे हमारी ए एफ ओ मेंस की टेस्ट सीरीज पे, तो दस टेस्ट आपको सब्जेक्ट वाइज फ्री मिल जाएंगे सब्जेक्ट वाइज वाले फोल्डर में, और साथ में एक फोल्डर है ओवरऑल टेस्ट का, वहाँ पांच टेस्ट फ्री मिल जाएंगे और पांच और टेस्ट होंगे जो जनवरी मंथ में आपको मिल जाएंगे। तो पंद्रह ऑलरेडी अवेलेबल है, पांच जो डिफिकल्ट लेवल के होंगे, बिकॉज किसी ने तो कहा था कि ये डिफिकल्ट है, भैया ये डिफिकल्ट नहीं है, डिफिकल्ट तो हम जनवरी के अंदर देंगे, ये तो हमारे ईजी टू मॉडरेट चल रहे हैं। तो पांच और टेस्ट उसमें ऐड होंगे, वो जनवरी में हो जाएंगे। अवेलेबल है ऐप के ऊपर, आप कहो तो मैं आपको दिखा भी, पर मैं दिखाने से फ़ायदा नहीं है क्योंकि मेरा अलग चलेगा। अलग कैसे चलेगा ना कि मेरा जो मेरे पास तो टेस्ट सीरीज़ है तो मैं तो मेंस पे क्लिक करूंगा, लेकिन आपको व्यू डेमो पे क्लिक करना है। तो ऐसे जाते हैं, देखो पहला फोल्डर आ रहा है, फर्स्ट फोल्डर विजिबल नहीं है, ब्लर होगा बिकॉज वो पीछे फोकस कर रहा है ना। तो ये वाला जो पहला फोल्डर है इसमें दस टेस्ट है और ओवरऑल के अंदर पांच फ्री है, कोई भी अटेम्प्ट कर सकता है उसे। ऑल वैकेंसी कवर हो जाए ऐसा कोर्स बताओ। अच्छा मेरा एक छोटा सा प्रश्न है, बॉडी की सारी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाए ऐसा कोई भोजन बताओ, विटामिन भी मिल जाए, प्रोटीन भी मिल जाए, फैट भी मिल जाए, है ना, उसके साथ साथ जो बाकी सारे कंपोनेंट है वो सारे, ऐसा भोजन बताओ। ऐसा तो आईसीएमआर भी नहीं बता पाया, वो भी कहता है कि इतनी फ्रूट खानी चाहिए, इतनी वेजिटेबल खानी चाहिए, इतने एग्स खाने चाहिए, इतना ड्राई फ्रूट, इतना मीट। तो इसीलिए बताता है सर, और इसीलिए बोल रहा हूँ सर, सारे एग्जाम के लिए कोर्स कोई चलाएगा तो वो सही बात नहीं है। पर हाँ, हमारा जो A F O full course होता है वो हर एग्जाम का सत्तर से अस्सी परसेंट कवर करता है, लेकिन सौ परसेंट कवर कर पाए ऐसा कोर्स बन ही नहीं सकता, बिकॉज हर कोर्स की अपनी अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, चलो खत्म। एमएससी एंट्रेंस का कोर्स कब से शुरू होगा? अभी शायद सत्ताईस से है, मैं उसकी पोस्ट भी डाल देता हूँ रात में टेलीग्राम के ऊपर। मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिएगा, Agri Coaching Chandigarh के नाम से ही है। मैं वहाँ पे आपको डिटेल देता हूँ एमएससी एंट्रेंस की। एएफओ वाला मैंने बता दिया था, लास्ट मैसेज पढ़ रहा हूँ, फिर हमारा वन आवर कंप्लीट हो गया, एंड करेंगे सेशन को। लास्ट मैसेज कहा गया, मेरा हर एग्ज़ाम एक से दो नंबर से रह जाता है, मैं कैसे पढ़ूँ समझ नहीं आ रहा, अब पढ़ने का मन भी नहीं करता है, प्लीज़ हेल्प। जोकिंग बाबा आपका नाम है, पहला तो अपना नाम सही लिखिए, क्योंकि आप थोड़ा अलग मानसिकता के लोग होते हैं जो अपना नाम, मैं ऐसा नहीं कह रहा गलत मानसिकता, मैं अलग मानसिकता कह रहा हूँ, अपना नाम ही बदल देते हैं यार, अलग मानसिकता वाले लोग होते हैं। तो पहला तो अपना नाम सही रखिए, दूसरा अपनी पहचान बनाए कि मेरी पहचान है, मैं जोकिंग बाबा नहीं हूँ, मैं दीपक कुमार हूँ, है ना, अपनी पहचान। उसके बाद जब किसी में वर्क करते हैं ना तो अपना निन्यानवे परसेंट मत दीजिए, उसे ऊपरी मन से मत कीजिए, उसे दिल से कीजिए। आपको कह रहा है मन नहीं लगता, जाने दो, बोलो भाड़ में जा पेपर मैं दे ही नहीं रहा, एक बार गैप दे दो, इतना डर लगेगा भैया, तुम्हारा मन नहीं, तुम्हारा तन नहीं, सब कुछ उसमें लगा होगा, और ना लगा तो घर वाले जूते मारेंगे फिर। मैं जेन्युइन बातें बोलता हूँ, गलत नहीं बोल रहा। मन नहीं लगना क्यों? क्योंकि आज के यंगस्टर्स को लगता है कि सब चीज़ें आसानी से मिल जाती हैं। एक डिग्री, सिर्फ डिग्री जो तुम्हें कुछ देगी नहीं, सिर्फ एक प्लेटफॉर्म देगी पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए, उस डिग्री को लेने में तुम्हारे कितने साल लगे? चार साल। अब ये बताओ डिग्री लेना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था कि जॉब लेना? एक बार बताना जितने लोग मुझे सुन रहे हैं, डिग्री लेना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जॉब लेना? मुझे पता आप जो लिखने वाले हो।
अगर जॉब लेना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और डिग्री कम इंपॉर्टेंट है, कम इंपॉर्टेंट काम के लिए चार साल लगा दिए तो भैया दो तीन साल फिर ज़्यादा इंपॉर्टेंट के लिए भी लगा देने चाहिए, कोई दिक्कत है क्या? लेकिन एक ही बार में सिलेक्शन मरना शुरू हो जाता है। क्यों? हमारी एक्सपेक्टेशन बहुत हाई हो गई है। क्यों? हमारे अंदर पेशेंस नहीं है। अब हम वीडियो नहीं देखते हैं, अब हम शॉर्ट्स देखते हैं। क्यों देखते हैं शॉर्ट्स? बिकॉज ज़िंदगी हमारी शॉर्ट हो चुकी है, पेशेंस हमारा कम हो चुका है। तो पेशेंस रखिए सर, अच्छी चीज़ों को पाने के लिए समय लगता है सर, मेहनत करनी पड़ेगी, मन लगाना पड़ेगा, अपनी जर्नी को एंजॉय कीजिए। और ना समझ आए तो ये जो कोट है सामने जरा इसको पढ़ लीजिए, आपको ज़िंदगी के मायने समझ आ जाएंगे। मैं मिलता हूं आपको अगली क्लास के अंदर, टिल देन टेक केयर। कल ही मिलूंगा साढ़े चार बजे, ज़्यादा दूर नहीं है, तो नई स्कीम के साथ मिलते हैं। Till then take care, bye bye, have a great time. जय हिंद, जय भारत।